और दूसरा में अज़ स्टार्ट हो चुका है हाँ पर उत्राखंड और यूपी का बाली बेडिंग पाए है नाजीम काशिपुर बाली पहले पहली गेन मारा है इस बाल लागोन के उपर ते बहुत दूर बहुत दूर बहुत दूर बहुत उचा बहुत दूर और छे रन छे नहीं है छे नहीं है बचा लिए अर्चुने बहुत दूर दूर भाई बहुत ही अपनी टीम के निए पाशन बचाए बहुत ही बढ़िया वाली एक बार फिर फुरकान मलिक को इस बार उड़ाकर मानना चाहते थे आगए का बॉलता लेकिन बल्ले कंदूरी कि नारा गेन ग देखना है इस बार आउड हो गाए इस बार नाजिम भाई वापच जाएंगे चेक होगा चेक होगा देखते हैं चखका है क्या हुट है चक्का है क्या होड़ा बहुत ही जबरदस्त के पकलिए भाई बल्ले का उपरी किनारा लगा था गेन गई दिया एक्सा कवर में इन्ह बॉल और हलका तो खेला बाली 140 बॉल भेग रहा है बहुत ही तेज बाली ओवर में अपने आगरी बार राम से वक्के निये और पहुत बहार और एमपार का इशारा वाइड बॉल अपने और में पहले में आगरी बार केवल दो रन दिये इस बाली ने और एक बहुत बड़ किट नाजम का बाली ने इसमें ओशे और थिरो का रण बन गया थे और वहर थिरो का रन एक और बन गया तीन और आंचार और बन गा एक उवर में रामू सामना करेंगा रजु खान का राइठ हैंड राउंद दौगेट मीडियम पैस है पहली निंग का दूसरा और एक और और एक विगेट नाजिम का रामू और श्टम के बाहर पहुत जबदस कवर ड्राइब और एक्ष्टर कवर में एक रन असानी से पूरा कर लिए आप सामने करेंगे फुरकान मलिक एक और ओवर थिरो का रन बन गया एक और बन गया राम से बाख सामने करेंगे अर्शू खान का एक और एक गेन चारण एक विगेट ओ बहुत बढ़िया गुड लेंड बोलता हुडा कर मन जदे लेक इस्टम पर गेन थोड़ा रुकाया गेन लगा रामू अर्शू तीसरी बार सामने करेंगे रामू चोटा बॉल करा है बहु तेज गेन लेकिन एक्ष्टा कवर मारा है दद्दा जब तक फिल्डिंग करें असानी से कवर एक रन पूरा कर लेंगे पान फ्रॉम बिजनौर बैटर है फुरकान मलीक फ्रॉम काशिपूर बहुत अच्छी गेन और बहुत हल्का तो दरफ खेलकर एक रन पूरा कर लिया जब तक फिल्डर मोगली फिल्डिंग करते एक रन एक बोल और बागी है अभी अर्शु खान की निकल बॉल था उड़ा कर मिट फिकेट मानने चाते थे लेकिन गेन नीच रहा और गई और सत्रान और एक फिकेट बाली का सामने करेंगे बाली अपने उबर में दूसरी बा ये आमके बागों में ये भाई बहुत दूर छकृमारा है बाली के इस होगा ने पहली बाल पर छक्का मार दिया बाली अपने उबर में दूसरी बार बोल डालेंगे रामु को लेकि स्थां के बाहर और एंपार कैसारा वाइट राम को बाली अपने ओवर में दूसरी बार एक छक्का और एक वाईट दो छक्के और एक वाईट फाइन लेक पे गिरी जाके बाउंटरी सीमा रेखा के बाद छक्का बाली का बाला बना दिया है इस ओवर में दो छक्के और एक वाईट बॉल बाली इस ओर पुरे रिदम में में नहीं हैं दो भौलों में दो छक्के और एक वाइट तेन अचुके हैं बाली तीस रिवार वार ये मारा लेकिन खड़ी है शायद खड़ी है शायद लेकिन नहीं भाई यह वी गया 135 मीटर का चका का तीन अले और तीन शक्के वाली ने चुंकिः नहीं बाली तीन बोले तीन चक्के और एक वाइड उन्नीस रन तीन बोलों में चोधी बार बाली और बहुत ही तेज मारा था भाई बने रख कनेक्ट नहीं हुई और सीधी बल्ले बे बोलर के बरावन दा विकेट से बॉल डालने फुरकान मलिक को इस ओबर बन चुगें बीस पिछले हैं सत्रा सैंतिस रन सैंतीस और छे सैंतीस और छे तैंतालीस रन हो गाए भाई इस ओबर से चोटा चक्का बाली का इस में बिर्कुली पानी निकाल के रख दिया और चक्के मार दिये हैं चार वो भी बहुत लिक गंगन चुम्बी बहुत ही लंबे लंबे फुरकान मलिक के बल्ले से निकलता हुआ पहला बहुत गंगन चुम्बी छक्का बाली अपने ओवर मां आखरी वार चार शक्के एक चोका 26 दो वाईटे 26 देख भाग के 27 और दो पीछे के इस ओबर से बने 29 रन मेंडिस सामना करेंगे रामू रिवर सुइप मारा था लेकिन गेंस सीधी मिडिल स्टम टॉप पे लगी और वापत जाएंगे मोगली वह सुरी रामू बहुत अपद्दत बॉलिंग गुड लेंड तो बाली यहां बक्चोदी करता हुए नाजिम भाई से दूसरी वार यह वी रिवर से मारा है लेकिन खड़ी हो गई खड़ी हो गई और नो मैंस लेंड में गिरीज कोई था मौजूद ही नहीं था और एक रन मना और यहां कोई तूतु में में हो गई नाजिम भाई की बा हाली भाई हमारे को इंट्रिविजन जाते हैं फुरकान मलीक बहुत अबर्दास बहुत अबर्दास लेकिन देखना होगा गेंगराउंड में हैं गेंगराउंड में हैं और आउट हो गए हैं वापत जाएंगे और सामने बेड़ा रहे हैं शौकत मलीक अभी बैटिंग है लिकित तीन होने के बावजूद अब भी बैटिंग है बॉलर हैं मेंडिस जो के दो विकिट ले चुके हैं अपनी तीन बॉलों में बहुत जबर्दस्त बॉलिंग यहां पर मेंडिस की चोधी बार चोटा बॉल पुल करा गेंगा इस सीधी बिट विकिट पर जब तक जब जबर्दस्त बॉलिंग मोगली की चोधाव बलेग आए अर्शु खान सामना करेंगे शोकत मलीक पांच महाव बलेग आए बाली इनने मुझे बताया है माफी जाता हूं पांच महाव बार अर्शु खान यौर कर गें फुन लेन गेंगें गेंगें इसक्वाइल लेक पर एक रंदसाई से पूरा कर लिया और नाजीम भाई के छोड़े भाई नवेदा हैं बेटिंग पर बहुत अबदस लेफ्टी बलेबास बोलर हैं अर्चु खान यह बहुत अबदस बोलर हैं अर्चु बाली से तो अच्छी डालना है बाली ने पतीस रंद खाए अपने उबर में कट अर गें बहुत चार पने चल चल अर्शु खान कटर बहुत लेगे उडाकर मारा है साजीद होल्डर और आजम नीचे साजीद होल्डर नाजीम के भाई भी जाएंगे वापस हारून हारून सिर्फ बैडिंग अन्या है काशिवपूर से यह बहुत जबदद बल्ले बाद हैं बॉलर है अर्शु खान देखते हैं यह क्या कर पाते हैं अपनी टीम के निए हैं क्योंके तीम बहुत गड़्डे में हैं और बहुत बढ़िया आते ही बिलकुल सीदे बल् चुखान कडर गें था लेकिन घुटना रखके और विट विगेट को बढ़ से 145 मिटर मारा भाई स्लॉक स्वीप रख दिया बहुत ही दबर्दद छक्कारून के बल्ले से दो बोले और दो चक्के विगेट हो चुके हैं पांच लेकिन इस मैच में रन भी बना दिये हैं सब्सक्राइब करेंगे शौकत मलिक जो के बहुत दबर्दद बल्लेबाद हैं उद्धन सिंह नगर के साइद होल्डर पहला बहुत दबर्दस बहुत दबर्दस सीधा जूते पे लगा के फैद अपसामना करेंगे साजीद होल्डर का लेक कटर गेन लेकिन लेक कटर को काट कर ददिया और यह मारा है भाई ने आमों खेतों ही पार गंड़ के खेतों हमार दिया भाई ने 173 मिटर का चक्का बहुत ही लंबा बहुत दूर एक बार फिर बहुत बढ़ी आए एक्स् कि इसली है ट्का जएक जबंड़ करना हैं इसमें अच्छे अपरोमा असी रं हो चुके है छक्के जो पढ़ना है वो पढ़ना है 150 पर ही बहुत दूर दूर शक्क के मारना है क्योंकि आजकल बल्ला रहा है बहुत बढ़िया चार-चार-चार-पैजार के टेनिस बोल के बेट आ रहा है हाट बैड जो गेन कभी कचुमर निकालने मेंडेज तैयार है शौकत मलेक बल्ले का बाहरी हाद है या उन् 흥 दो रन पूरे का लिए बहुत ही बढया बहुत ही बढ़िया रने गा दो न पूरल्ले लिया हलकातों खेल के पठान सामने करेंगे मोगली हो बहुत बढ़िया लों फुल-ोस बल्ली के नीचे लगी और एक रनबना ओं दोरन बन गया है आ नहीं लगी तेरो नहीं लगी, बहुत बढ़ी ओवट्व डाल देज़ने साध्मा, ये भलले का बहारी की महाले लगा है, बहुत बढ़ी कहे हैं, साजित की, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी,। शाध्मों का इसकवाई लेका, चार रण, साथ मोवर की लास्ट बॉल 89 नन इसो आखरी बार लेकर चले हैं मेंडिस सामने करेंगे नितिन ऐ भाई क्या मारा है देखते हैं क्या होता है देखते हैं देखते हैं और आउट आउट हो गए पांच विकिट ले लिए हैं मोगली ने इसमेच मेंडिस बहुत अब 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 बोल डा लिए इनिंका लास्ट बर लेकर आए साइड होल्डर सामने करेंगे शोकत देखते हैं देखते हैं कित्रे ने बदनाते हैं इसमें 89 नन हो चुके हैं साथ ओबरों में मारा भाई ने लेकिन सीधी आतों में आउट होगा है दूसी निंग का मैच स्टार्ट आजम सामने गरेंगे अंकित जस्पुरिय का छोड़ा बॉल करा पुल करा लेकिन पल्टोपेज लगी गेंगाई एक्स्टर कवर में ओ एक एरन बना पुल कर दिया भाई ने अब भाई बहुत दूर मारा भाई ने पुल कर दिया छोटा बॉल था साजी देखर फिर तयार हैं अंकित जस्पुरिया यह यह और कर गें यार क्या बात है क्या बात है सीधी इस्टर अंकित जस्पुरिया अब बैडिंग पाए हैं अर्शु खान वन डाउन बहुत अच्छा हल कहा तो लॉंग आफ की तरको खेला और यह करा साजी से पूरा कर रहा है दोनों ही टीम है और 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 विकिट पर और क्या क्या पकड़ा है कि इस ओवर से दो विकिट ले लिए भाई ने बहुत ही बढ़िया बॉलिंग और भाटी उदर से लबेट कमाना चाहते थे इस सीरी मिड विकिट के हाथों में अबने बल्लबाद आये मोनु मुरदाबाद सामने गरेंगा अंगी जस्पुर यगा छोटा गेन हलका तो सब्सक्राइब पॉइंट के रफ दो रन भाग नहीं को इस करिए लेकिन नाजिम भाई बहुत तेज है विकिट कीपर पहुंच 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 पहु एक और एक बॉल दस रन दो विकिट और बहुत बढ़िया गुड लेंड बॉल पुल करना जाते थे लेकिन सीधी विकिट की परकातों में अपने वर में तीसरी बार कटर गेन कटर गेन अंदूरी के नाना बल लेगा इसको अलेक पर गई एक रन बनेगा बढ़िया बढ़ एक रन पूरा कर लिया और शुखान फैद छोड़ा बॉल पुल करा गेन गई मिट विकिट पर कोहत लंबा एक सो पच्पन मिटर चका पहला और शुखान के बले से एक बार फिर से तयार है और शुखान सामना करेंगे फैद का एक शक्का बल मार जाई इस ओबर में और बहुत ही जबर्दस आगे फुल लेंड डाइब मारके बहुत ही बड़े शारीम का केंच और मेज मेरे जाफ से अब फस गया है बहुत ही बड़े अब नेवले बादा हैं निखिल दद्दा और बोलर हैं बोलर मनोज हैं बहुत बड़िया लेकिन खड़ी हो गई मौनू की भी घेन खड़ी हो गई हारून है नीचे हारून है नीचे और क्या दबदस केच पकड़ा है क्या शांदार केच पकड़ा है बहुत उच्चु छल गई थी और बहुत ही यह भी काड़ विधान तकते हैं बोलर है मनोज जो का भी चोड़ा बोल पूल करना चाहते थे गेन ब लोफुल टोजो जेन बल्लया कोई डीक से संपक़ नहीं पाई और एक ही रन्मनेगा केवल बनोज एक बार फिर सामने करेंगे हमाद यह भाई ने मार दिया भाई यह कि इसीदी सीदी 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 सिदी 180 मिठीक वह लंबाल लिप्तिसों के दूपर है एक बार फीर म सामने करेंगे एहमद ये फिर मार दिया भाई ने सीधी शारीम के सर को पर ते छक्का दोवरों में चाहिए मैं जीतने की निये और बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सीधी गोद में गिर गई केंच तो ये शॉट बहुत दबदब मारता ददाने लेकिन ग्राउंड उदर पड़ा है एक्स्टे कोर में तो सीधी हाथों में और आउट वोकर वापच जाएंगे निखित साजित होल्डर सामने करेंगा अंकित का ये क्या कर दिया खड़ी हो गई खड़ी हो गई शौकत शौकत अरे बहुत अच्छी टाइप करी थी लेकिन केंच छूट गई हिए हमाद अपने वार में तीसरे भार अंकित जास्फूरिया खड़ी हो गई खड़ी हो गई है देखना है देखना है और ये भी वापन जाएंगे हमाद भी चार विकेट खाग। भाई बहुत जबर्दस बॉलिंग अंकित की पूरिय का यार चाते यार जबर्दस दिखी भी नहीं बल्लेबास को लग्चे लग्चे अंकित बाली भी खात्मा कर दिया च्छे विकित ले लिए भाई अंकित ने बल्लेबास आएं खालीट साथ भी गिरो चुके हैं चार ओरों हैं 50 अंच चाहिए हैं मैं जीतने के नहीं हैं साजीद होल्दर सामने करेंगे फैद का फैद लेफ्ट एम डाउन दा विकेट बारा है ख़डा हो जिए नाजिम भाई ने यार बहुत ही दबर्दस केंट नाजि इसमें भी फूल करा है और यह भी वापत जाएंगे यह यह भी आओ साहिया शावेज भी आओड ने बन लबादा हैं मेंडिस यह तो बिल्कुल यह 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 लग रहा है अब बहुत अच्छी गेंग बहुत दबत दिया हैं मेंडिस पॉइंट पर एक इरन मनेगा कि अगा बढ़िया फैर पर फिर सामने करेंगे खाली दब लास टूगी दे फैर पा बहुत अच्छी है आदो तो देल और अज़िए बढ़िया बढ़िया या मनोज मनोज सामने करेंगे खालीद मारा है सीरा हाथों में मेच खता मोड़ गया जीर गा मेच बढ़िया जीर गारा है